नमस्कार दोस्तों, आज हम इस विडियो में, EQZ64G vs. Oppo A16K का फुल डेप्ट कंपारिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की। 0.31 इंच की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो Z64G में 182 ग्राम्स जबकि A16K में 175 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Z64G में AMOLED जबकि A16K में IPS LCD की डिस्प्ले मिलती है। अस्पेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही 20 रेशियो 9 मिलता है। डिस्प्ले साइज की बात करें तो Z64G में 6.44 इंचर्स जबकि A16K में 6.52 इंचर्स मिलती है। डिस्प्ले रेजलूशन Z64G में 1080 by 2400 और A16K में 720 by 1600 मिलता है। Screen to Body Ratio Z64G में 84.49 प्रतिशत जबकि A16K में 83 प्रतिशत मिलता है। बात करें PPI Density की तो Z64G में 409 प्रति इंच जबकि A16K में 279 प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशता है की जो की Mobile Phone का महत्वपून हिस्सा है। अब बात करते हैं सब के पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों सबसे पहले बात करें MAN कैमरा की तो Z64G में 3 कैमरा देखने को मिलता है। बात करें विडियो कैमरा की तो दोनों फोन में 7 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानि की सेलफी कैमरा की तो Z64G में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की 3 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। और A16K में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें 4 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं। hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं। GPU की बात करें तो, Z64G में Adreno 610 जबकि A16K में PowerWare GE8320 मिलता है। चिप सेट की बात करें तो, Z64G में Qualcomm Snapdragon 680 और A16K में MediaTek Helio G35 मिलता है। बात करें RAM की तो, Z64G में 3 variant देखने को मिलता है, जिसमें 4GB, 6GB, 8GB की RAM मिलती है जबकि A16K में 2 variant देखने को मिलता है। जिसमें 3GB, 4GB RAM मिल जाती है। बात करें Internal Memory जिसको हम Storage भी कहते हैं वो, Z64G में 3 variant देखने को मिलता है। जिसमें 128GB, 128GB, 128GB की Storage मिलती है जबकि A16K में 2 variant देखने को मिलता है। जिसमें 32GB, 64GB Storage मिल जाती है। Expandable Memory दोनों फोन में, up to 1TB है। ओपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो, Z64G में Android V12 जबकि A16K में Android V11 देखने को मिलती है। बाटरी, Z64G में 5000mAh जबकि A16K में 4230mAh देखने को मिलती है। अई अब में फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो, Z64G में 2 कलर्स जबकि A16K में 3 कलर्स आप्शन मिलते हैं। सब इन्फोमेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो, Z64G में 3 वैरियंट देखने को मिलते हैं। जो की 4GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ 13,999 रूपीज, 6GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ 15,499 रूपीज, 8GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ 16,999 रूपीज में मिल जाता है। जो की 3GB RAM 32GB स्टोरेज के साथ 10,490 रूपीज, 4GB RAM 64GB स्टोरेज के साथ 12,490 रूपीज में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रांज और कॉन्स यानि की फायदे और नुकसान की तो एकू Z6 4G में साथ फायदे और दो नुकसान देखने को मिलता है। फायनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में Z6 4G आगे है। में कैमरा में Z6 4G आगे है। फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है। परफॉर्मेंस में Z6 4G आगे है। दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें रियल मी 9 Pro 5G है, दूसरा शाउमी Redmi 10A है, तीसरा वीवो Y2 1T है और लास्ट कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Moto G71 5G है। और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना।